देश की अर्थविवस्था चर्मरा गई है एक गंभीर संकट भारत के सामने है पर देश के सरकार अपने खोखले दावे और मंत्री अपने बढ़ बोले पन से उस पर कोई अंकुष नहीं लगा रहे है अभी देश की वित्मंत्री ने कुछ समय पहले पत्रकार संबेलन किया अगर उसमें आपको कुछ समझ आया हो तो कृपा हमको भी बताएं क्यूंकि वो निराशा जनक था नीरस था देश की आर्थिक स्थिती को देखते हुए और संकट की गंभीरता को देखते हुए ये पेक्षा की जाती थी कि सरकार कोई ऐसे कदम उठाएगी जिससे पुनर जीवित होगी भारत की अर्थ विवस्था निवेश बढ़ेगा रोजगार पैदा होगा जो तूट रहा है और उसके साथ साथ देश की जो राष्ट्री आयद तूट रही है निर्यात तूट रहा है निवेश तूट गया है उसकी भी कहीं रोख लगकर दुबारा एक नई शुरुवात की तरफ देश जाएगा कोई ऐसा कदम वित्मंत्री ने नहीं बताया जिससे कोई उमीद बन सके कि हमारी अर्थ्वेबस्ता अपनी इस वक्त की घायल स्थिती से उभर कर सामने आएगी वित्मंत्री और सरकार के मंत्री देश के सामने संकट को सही रूप में उसका आक्लन नहीं कर पा रहे उनकी क्षमता नहीं है उनके पास कोई विशन नहीं है और मंत्रियों के जवाब तो देश को चौंका दिये है और युवा पिड़ी कब अपमान किया है कि जो नई पिड़ी के लोग हैं मिलेनियल्स यानि कि जो इस सदी के नौजवान है भारत के उनकी वज़ा से देश की अर्थवेबस्ता तूटी आज भी वित्मंत्री ने एक शमा नहीं मांगी उस बात के लिए इतना बड़ा मजाक और अपमान शायद इस से पहले देश के किसी वित्मंत्री ने संकट की घड़ी में देश के लोगों का ना किया हूँ जब तक पब्लिक इन्वेस्टमेंट जो सरकार का निवेश है वो नहीं होगा कोई भी आगे रास्ता मुश्किल लगता है जो हालात है कि ये कारे काल तो छोड़ दीजिए उसके बाद के भी बहुत बरसों तक वहां तक हम पहुँच पाएं कि जो इनको मिला था विरास्त में उससे आगे ये छे साल में छटा साल में केवल पॉइंट सेवन ट्रिलियन डॉलर आगे बढ़ें